Tremble therefore tyrants of the world. This is how Mercier describes the impact of the printed word and the power of reading in an in one of his book. तो एक व्यक्ति जो था मर्सियर है, उसने कैसे डिस्क्राइब किया कि जो प्रिंटेड वर्ड की पावर और रीडिंग वाली जो बुक्स थे, जो लोग बुक्स पढ़ते थे उनके पास कैसे शक्ति थी। Anyone who had seen me reading who would have compared me to a man dying of thirst who was gulping down some fresh pure water. जैसे एक व्यक्ति शुद्ध पानी पीने के लिए, प्यास को बुझाने के लिए मरता जा रहा है, वो बहुत जल्दी जल्दी पानी पीता है, उस प्रकार मुझे पढ़ता हुआ देखकर लोग ऐसा सोचते हैं। Lighting my lamp with extraordinary caution, मैं बड़े ध्यान से अपना पढ़ने वाला जो लैंप है उसको जलाता हूँ। I threw myself hungrily into the reading, मैं पढ़ने में पूरी तरह से व्यस्त हो जाता हूँ। I threw myself hungrily into reading. An easy eloquence, effortless and animated, carried me from one page to the next without my noticing it. बिना देखे मैं लगातार पढ़ता जाता हूँ और बिल्कुल चारों तरफ बिल्कुल मेरा ध्यान नहीं होता। A clock struck off the hours in the silence of the shadows. तो एक घड़ी की टिक टिक की आवाज़ आती है तो वही सुनती है। एंड I heard nothing, और मुझे कुछ भी सुनाई नहीं देता। My lamp began to run out of oil, मेरे लैंप में तेल ख़त्म हो जाता है। And produced only a pale light, तो उसकी जो रोशनी होती है वो पीली हो जाती है। But still I read on, मैं फिर भी पढ़ता जाता हूँ। I could not even take out time to raise the wick of the for fear of interrupting my pleasure. तो पढ़ने से जो मुझे मेरी खुशी है मैं उसको रोकना नहीं चाहता, इसलिए मैं लैंप की बत्ती को भी ऊपर नहीं करता ताकि उसमें पढ़ने में मेरी कोई रुकावट ना आए। How those new ideas rushed into my brain, वो जो पढ़ने से जो मेरे दिमाग में जो विचार आते जाते हैं वो मेरे बहुत जल्दी जल्दी आते हैं। How my intelligence adopted them, और मेरी बुद्धिमत्ता उनको कैसे स्वीकार करती है। तो quoted by Robert Darnton, the forbidden best sellers of pre revolutionary France. तो 1995 में जो वो बुक छपी है तो उसमें से उसने रॉबर्ट डेंटन ने इसके बारे में लिखा है। तो ये है new words despotism, a system of governance in which absolute power is exercised by an individual regulated by legal and constitutional checks. तो राजा की सरकार एक ऐसा सिस्टम उन, उनके पास था जिसको वो बिना संविधान के और बिना किसी से पूछे लगातार लागू कर रहे थे और जिसको मर्जी गिरफ्तार कर लेते थे और पुलिस का पूरी लोगों के ऊपर पूरी पकड़ थी, उसको कहते थे डेस्पोटिज्म, जो फ्रांस में था। By the mid 18th century, there was a common conviction that books were a means of spreading progress and enlightenment. तो अठारहवीं शताब्दी के मध्य में ये लोगों का आम विचार था कि जो लोग किताबें पढ़ते हैं उससे तरक्की फैलती है और ज्ञान फैलता है। Many believed that books could change the world. बहुत लोगों का विश्वास था कि किताबें जो हैं ये दुनिया को बदल कर रख देंगी। लिबरेट सोसाइटी, समाज को आज़ादी देंगी फ्रॉम डेस्पोटिज्म। डेस्पोटिज्म का मतलब होता है जो राजा लोग अपने शक्ति, अपनी सरकार चलाने के लिए गलत मलत तरीके इस्तेमाल करके लोगों को काबू करते थे, तो उससे वो समाज जो है उसको छुटकारा मिल जाएगा बुक्स पढ़ने से। And herald a time when reason and intellect would rule. तो तर्क से लोग, लोगों के पास शक्ति आएगी, उनके पास ज्ञान होगा, तर्क से वो अपनी इन सारी बेड़ियों को तोड़ देंगे। Louis Sebastien Mercier, a novelist in eighteen century France, declared. तो जो लुइस सेबेस्टियन था, मर्सियर आदमी था जो एक नॉवल लिखता था अठारहवीं शताब्दी में, ने उसने ये घोषणा की, the printing press is the most powerful engine of progress and people's opinion. लोगों की राय का और लोगों की प्रोग्रेस का ये प्रेस जो है एक बहुत शक्तिशाली इंजन है। Is the force that will sweep despotism away, जो कि डेस्पोटिज्म यानी एक शक्तिशाली रा-, राज्य द्वारा चलाया गया दमन का अभियान जो है उसको ये ख़त्म कर देगा। In many of the Mercier novels the heroes are transformed by arts of reading. पढ़ने से लोगों के दिमाग में हीरो बने थे सब लोग। They devour the they devour books और lost in the word books create and become enlightened in the process. वो किताबों में पढ़ते गए और दुनिया को भूल गए और किताबों में ही रम गए और इससे उनका ज्ञान बढ़ गया। और इसी प्रोसेस में convinced of the power of print, जिससे लोगों को पावर प्रिंट की पावर की शक्ति का पता चला। In bringing enlightenment and destroying the basis of despotism, तो जिसने डेस्पोटिज्म को बिल्कुल ख़त्म कर दिया, लोगों में ज्ञान आ गया, उनको पता चल गया कि कैसे राजा लोग उनका दमन करते हैं। Mercier proclaimed, tremble therefore tyrants of the world, tremble before the virtual writer.
Print culture and the French Revolution, print culture और फ्रांस की क्रांति। Many historians have argued that print culture created the conditions within which France Revolution occurred. बहुत सारे इतिहासकारों का ये मत है कि प्रिंट मीडिया जो था फ्रांस में फैला, जिसकी वजह से लोगों ने, लोगों के दिमाग में ये बातें आई और उन्होंने फ्रांस की क्रांति कर डाली। Can we make such a connection? तो इस प्रकार का कनेक्शन हम कर सकते हैं। Three types of arguments have been usually put forward. तीन तरह के तीन तरह की दलीलें जो इसके पक्ष में दी गई हैं। First, print pro popularise the ideas of enlightened thinkers. जो बुद्धिमान सोच वाले व्यक्ति थे उनके जो विचार थे उनको प्रिंट मीडिया ने बहुत ज़्यादा मशहूर कर दिया। Collectively their writings provided a critical commentary on traditions, superstitions and despotism. ये तीन जो बुराइयां थी समाज की, एक तो थी ट्रेडिशंस जो उनके लगातार वो जो पुराने विचारों के हिसाब से चलते थे, रूढ़िवादिता, और सुपरस्टिशंस यानी कि वो अंधविश्वास जो होते थे, और डेस्पोटिज्म लोगों को दमन करने का जो उनका शासन था, उनके विरुद्ध जो कलेक्टिवली राइटिंग्स लोग लिखते थे वो विचार दुनिया तक पहुंच गए। They argued for the rule of reason rather that than custom. उन्होंने लोगों को ये पता चल गया कि जो रूल होता है, तर्क का रूल होता है, दलील के साथ आप रूल कर सकते हो, ना कि चली आती परंपराओं से। And demanded that everything be judged through the application of reason and rationality. तो हर चीज़ को तर्क से हम जज कर सकते हैं, ना कि कस्टम से। They attacked the sacred authority of the church. उन्होंने चर्च की पवित्र जो उनकी शक्ति थी उसको भी चैलेंज किया। And despotic power of the state, सरकार के पास जो निरंकुश शासन की जो ताकत थी उसके बारे में भी उन्होंने उसका भी विरोध किया। Thus eroding the legitimacy of the social order based on tradition. तो जो परंपरा के अनुसार जो फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट को जो वंशानुगत उनको जो रियायतें दी जाती थी उसके हिसाब से भी कानून में, कानून का गलत इस्तेमाल के बारे में भी उन्होंने ये सब बता दिया। The writings of Voltaire and Rousseau were read widely. तो लोग जो रूसो और वोल्टेयर जो राइटर्स थे, थिंकर्स थे, इंटेलेक्चुअल आदमी थे, जिनके जिनके बारे में, जिनके विचारों को वो ऊंचा बोल बोल के पढ़ते थे। And those who read these books saw the world through new eyes. जो लोग उसको पढ़ते थे वो दुनिया को अलग नज़रिए से देखते थे। Eyes that were questioning, critical and rational, जो कि उन परंपराओं पर प्रश्न उठाते थे कि ये परंपराएं क्यों चली आ रही हैं जिससे लोगों का दमन होता है। Second, Print created a new culture of dialogue and debate. तो Print Culture से नई बहस शुरू हुई, नए डायलॉग शुरू हुए। All values, norms and institutions were re-evaluated. सभी संस्थाएँ जिस तरीके से काम कर रही थीं उन पर सवाल उठाए गए। And discussed by a public, और लोगों ने उसके बारे में बहस की। And had become aware of power of the reason, तब उन्हें तर्क की शक्ति की शक्ति के बारे में पता चल गया। And recognise the need to question existing ideas and beliefs, जो विश्वास चले आ रहे थे, जो विचार चले आ रहे थे, उनके बारे में उन्होंने सवाल उठाए, उसको पहचान आ गई। Within this public culture new ideas of social revolution came into being, जिससे समाज में बदलाव जो था वो <clears throat> सामने आ गया और लोगों ने पब्लिक कल्चर में इसको स्वीकार कर लिया। Third, by the 1780 there was an out outpouring of literature that mocked the royalty and criticized their morality. तो उन्होंने जो शाही ताकत थी उसके बारे में उसकी आलोचना हो गई। 70-80 में जो नया प्रिंट छपा उसके लिटरेचर में सब कुछ पता चल गया कि ये जो लोग हैं ये गलत तरीके से लोगों का दमन करते हैं। In the process it raised question about existing social order. तो जो समाज की व्यवस्था थी उसके बारे में भी सवाल उठाए गए। Cartoons and caricatures typically suggested that the monarchy remained absorbed only in sensual pleasures while the common people suffered immense hardship. तो उन्होंने उनको लोगों को कार्टून से दूसरी चीज़ों से ये समझाया गया कि जो, जो मोनार्की है, जो राजा की शक्ति है, वो सिर्फ गलत चीज़ों से बस अपना भोग विलास में ही लिप्त हैं, जबकि आम व्यक्ति जो हैं वो बहुत कष्ट सह रहे हैं, उनका लाइफ उनकी जो है बहुत मुश्किल है। This literature circulated underground, तो ये गुपचुप तरीके से ये लिटरेचर सब तरफ लोगों को पहुंच गया। And led to the growth of hostile sentiment against monarchy, जिससे राजा के खिलाफ बहुत ज़्यादा अविश्वास और बहुत ज़्यादा उसके खिलाफ विद्रोह जो था वो पनप गया, जिससे फ्रांस की क्रांति हुई।